हाई अव्रीवन वेलकम बैक तो मैं चैनल व्यूटिवित निगार दोस्तों आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि किस तरह से आप दूद से अपनी स्किन को बहुती जादा फ्यर ग्लोईंग और ब्राइट कर सकती है वो भी रात और रात और मॉर्निंग में आप देखेंगी कि आपकी स्किन बहुती जादा ग्लोई कर रही है शाइनिवानी हो गई है चमकदार हो गई है और आपकी sousकीन पे एक नया मिखार आगया है और इस तरह से और दूद से हम अपनी इस्किन को किस तरह से फेयर ग्लोइंग और ब्राइट कर सकते हैं बट उससे पहले अगर दोस्तों आपने मेरे चैनल को अभी तरह सब्सक्राइब नहीं किया है और आप देल में चाहते हैं बिल्कुल यूनीक और वंडर्फुल रेमेडी जो इस्किन को आपकी कर बार और बैल आइकन को भी ब्रेस कर दिजेगा ताकि आपको मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन इसी तरह मिलते रहे तो चलिए देखते हैं कि दूद से हम अपनी इस्किन को रातो रात किस तरह से फेयर ग्लोइंग और ब्राइट कर सकते हैं तो फ्रेंड्स यहां पर मैंने ले लिया है थोड़ा सा कच्चा दूद यानि रॉ मिल्क दोस्तों हमारी स्किन के लिए बहुत जादा बेनिफिशल होता है यह हमारी स्किन की एलेक्टिसिटी को पढ़ाता है को लाजिन सिस्टम को स्ट्रॉंग करता है और इसमें पाय जाने वाले लेक्टिक एसीड हमारी स्किन के लिए बहुत जादा बेनिफिशल है और यह हमारे रंग को भी बहुत जादा निखारता है और रिंकल्स और फाइन लाइन को रिमूव करने मदद करता है यह हमारी तो दोस्तों इस तरह से आपको ले लेना है थोड़ा सा कच्चा दूद और इसमें आप एड़ करि स्किन को बहुत ही जादा फेर करेगी और एक सॉफ्ट और सपल बनाएगी आपकी इसकिन को और यह दोस्तों आपकी इसकिन पे शाइन भी लेकर आती है और अब मैं इसमें एड़ कर रही हूँ थोड़ा सा बिल्कूल तीन से चार बून लेमन जूस इसके इस तरह से एड़ कर लिजिए और दोस्तों इन सारे चीजों को आप अच्छी तरह से मिक्स कर लिजे दोस्तों इस तरह हम सब जानते हैं कि यह सकिन प्राइण का काम करता है वाल इजनट है और यह हमारी स्किन को ब्लीच करता है और Duch抓 और इबच को भी रिमूव करता है तो यह बहुती बेहतरीन एक रेमेडी तयार है जो रातो रात आपकी स्किन को बहुती जादा फेयर कर देगी ग्लोइंग बना देगी और बहुती सिंपल तरीका है इसको लगाने का तो दोस्तों आप एक कॉटन बॉल ले लिजे और इसमें डिप करके उसको पूरे अपने फेस पे अच्छी तरह से डब डब करते हुए आपको लगाना है और पूरे इसकीन पे अच्छी तरह से लगा लिजे इसको और लगाने के बाद आप अपने इसको ने के रिया पे भी लगाईएगा ताकि पूरा रंग एक सार रहे आपका अच्छी तर पूरे फेस पे अच्छी तरह से लगाने के बाद दोस्तों आपको इसी तरह से पंदरा मिनट के लिए छोड़ देना है और यह प्रोसेस आपको रात में करना है पंदरा मिनट इस तरह से आप छोड़ दीजे और उसके बाद नॉर्मल वॉटर से आप अपने फेस को क्लीन कर लिजे और पूरी रात ही आपके फेस पे वर्क करेगा आपको इसके बाद कुछ भी अपलाई नहीं करना है और मॉर्निंग में आप देखेंगी कि आपकी स्कीन हो गई है बहुत ही जादा फेर ग्लोईंग और ब्राइट दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो ला हुआ हुआ हो